नमस्कार मैं रमय सुरी सब और आप देख रहे हैं न्यूस फ्लैश लाइब खबर है जहारखन के गिरिडी से जहांपर देवरी थाना छेत्र के हरला पंचायत के रमय सरन गाव निवासी सारो देवी उम्र 55 वर्ष का सहे दासपद स्थिती में आगरा में मौत हो जाने के कारण जैसे ही उनका शब घर पहुँचा तो पूरे गाव में मातम चा गया जिहां मृतक का अंतिम संसकार करने के बाद पूरे गाव में संनाटा पसरा रहा इधर मृतक के पुत्र तलकेश्वर दास ने बताया कि उनकी मा शुक्रवार को टूरिस्ट बस से घूमने के लिए दिल्डी गई थी उसके बाद उन्हें पता नहीं है कि उनकी मा की मौत कैसे हुई है आपको बता दे कि उन्होंने कहा कि उनकी मम्मी के पास पैसे नहीं रहने के बाबजूद भी गाउं के ही जगनात वर्मा अपने साथ ले गए और आज उनका शब जो है घर भेज़ दिया गया आज भी उनको पता नहीं चल पा रहा है कि उनकी मा की मौत कैसे हुई है एजेंट जगनात वर्मा को फोन करने के बाद भी ये साफ पता नहीं चल पाया है कि उनकी मा की मिर्तिव का कारण क्या है आज सुबह जब उन्होंने उक्त एजेंट को कॉल किया तब पर भी कुछ भी साफ पता नहीं चल पाया जब उनकी माँ जिन्दा थी तब भी उन्होंने कई बार कॉल किया था लेकिन उनकी माँ को कॉल नहीं लगा और कॉल लगा भी तो वो उठा नहीं रहे थे उनके पूत्रतल केशवरदास ने आगे बताया कि फिर अचानक उदर से कॉल आता है और बताया जाता है कि उनकी मा की मौत हो गई है उदर से कॉल कर बताया जाता है कि उनकी मा कपड़ा सुखाने को लेकर गिर गई थी और बुरी तरह घायल हो गई थी उसके बाद उसे हॉस्पिटल ले गया गया जहां पर उन्हें मृत घोशित कर दिया गया तो ये बड़ी खबर है गिरिडी से जहां पर देवरी थाना छेतर के हरला पंचायत के रमूसरन गाव निवासी सारो देवी का संहेदास पर दिस्तिती में मौत हो गई है